मुख्य मंत्री मनोहरलाल की अध्यक्षता में आज चंडीगड में हुई मंत्री मंदल की बैठक में लिए गए कई महत्वपूर्ण फैसले दो चरणों में होगा विधान सबा का बजट सत्र अब प्रदेश के सोनीपत में होगा वंदे भारत ट्रेन का निर्माण मुख्य मंत्री मनोहरलालने परधान मंत्री नरेंदर मोधी और केंद्री रेल मंत्री अश्वनी वैशनव का जताया अभार हराना विध्याले शिक्षा बोड द्वारा परीक्षाओं में नकल रोकने के लिए नया फॉर्मूला तैयार प्रशनपत्र पर तीन जगा अंकित होगा क्यू आर कोड और यूनीक आईडी और उप राष्ट्रपती जगदीब धनकर फरीदाबाद में कल से शुरू हो रहे चतिस में अंतर राष्ट्रे सूरज कुंड मेले का करेंगे शुभारम पूर्वतर के आठ राज्य होंगे थीम स्टेट नमस्कार मैं जगजीत कौर अब समाचार विस्तार से प्रदेश सरकार एक ब्लॉक एक उत्पाद योजना चला रही है और हम राज्य में यूनिटी मॉल्स खोलने के लिए केंद्रिय बजट का पूरा लाब उठाएंगे बजट में गोवर्दन स्कीम के तहट पांस सो नए सेंत्रों की स्थापना करने का प्रवाधान किया गया है और आगामी वित वर्ष में करनाल पलवल तथा कुरक्षेतर में तीन नए प्लांट स्थापित किये जाएंगे उन्होंने कहा कि प्रदेश की आर्थिक स्थिति अच्छी है और पिछले आठ वर्षों में प्रति व्यक्ति आय दुगनी हुई है हराणा में 2,75,000 रुपई प्रति व्यक्ति आये है केंद्रे रेल मंत्री अश्वनी वैशनव ने बताया कि इस बार के आम बजट में रेलवे के लिए 2,40,000 करोड रुपई आवंटित किये गए हैं उन्होंने कहा कि प्रदान मंत्री नरेंदर मोधी के विजन से बनी वंदे भारत ट्रेन को यात्रिय की सुविधाय मोहिया कराई जा रही है रेल मंत्री ने कहा कि अब बंदे भारत ट्रेन का प्रड़क्शन बहुत तेजी से रैंप अप होगा अब तक यह है आई सी एफ चन्नाई में बनती थी अब हर्याना के सोनीपत महाराश्टर के लातूर ही शुरू होगा बंदे भारत ट्रेन का प्रड़क्शन बहुत तेजी से रैंप अप होगा और अब तक आई सी एफ चन्नाई में बनती थी अब आई सी एफ चन्नाई के अलावा सोनीपत में लातूर में महाराश्टर के लातूर में हर्याना के सोनीपत में और उत्रप्रदेश के राय बरेल में भी वंदे भारत ट्रेंज का मैनेफेक्ट्रिंग प्रड़क्शन चालो होगा प्रदान मंत्री जी का जो विजन है वंदे भारत ट्रेंज से वो इस प्रड़क्शन के रैंप अप होने से पूरा होगा सोनीपत में वंदे भारत ट्रेन का निर्माण शुरू करने के फैंसले पर मुख्य मंत्री मनोहर लानली ट्वीट करते हुए कहा कि भारत की शान एवं आतम निर्भता की स्वदेशी पहचान वंदे भारत ट्रेन का प्रोडक्शन हर्याना में होना हमारे लिए गर्व की बात है सोनी पत की भूमी भारत की रेल यात्रा को गती प्रदान करेगी मैं इसके लिए प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी और केंद्रिय रेल मंत्री अश्वनी वैशनव का धन्यवाद करता हूँ हर्याना विद्याले शिक्षा बोड की ओर से नकल रोकने के लिए अब की बार नई तकनीकों का प्रियोग कर परिक्षा को और अधिक पारदर्शी करवाने का निर्ण लिया गया है बोड अधिक्ष डॉक्टर वीपी यादव ने बताया कि दस्वी और बार्वी की परिक्षाएं 27 फरवरी से 28 मार्ज तक संचालित करवाई जाएंगी उन्होंने बताया कि इस वर्ष परिक्षाओं में नकल पर अंकुष लगाने के लिए नया फॉर्मूला तयार किया है इस बार प्रतेक प्रिक्षार्थी के प्रतेक पेज पर तीन जगए QR कोड अंकित होगा और प्रश्न पत्र पर एक यूनीक आईडी भी अंकित होगी पर रोक लगाई जा सकेगी उन्होंने बताया कि हर्याना बोड ये फार्मूला अपनाने वाला देश का पहला बोड बन गया है उसके उपर QR कोड अंकित है QR कोड अगर मालेजी आठ पेज का क्वेशन पेपर है तो हर पेज में तीन जगें QR कोड होगा यानि 24 जगें पूरे क्वेशन पेपर पर वही एक यूनिक QR कोड होगा और वो QR कोड उस बच्चे के लिए यूनिक है अगर कोई उसकी फोटो खीच कर उसको वाइरल करने की कोशिश करेगा तो तुरंत बोड को इसके बारे में पता लग जाएगा फिर क्वेशन पेपर पहले एक इखटे बंडल में खुला करते अब 24-24 के हमने पैकेट बनाया है जो सील्ड पैकेट होंगे और इन्विजिलेटर को दिये जाएंगे वही जाकर एक्वेशन पेपर के पैकेट खुलेंगे दो बच्चों के उस पर सिगनेचर होंगे पहले दिखाया जाएगा कि ये सील्ड है और सब के सामने खुला जाएगा दो विझियारती फॉर परिक्षायरती के उस पर सिगनेचर लिये जाएगे और उसके बाद एक खुलेगा बोड अधियक्ष डॉक्टर वीपी यादव ने यह भी बताया कि प्रदेश के 92 नीजी स्कूलों को गलत SLC के आधार पर बोड की परिक्षाएं दिलवाने के मामले में नोटिस जारी किया है इन स्कूलों के 139 विद्यार्थियों ने हर्याना से बाहर के स्कूलों में फर्जी प्रमान पत्र के आधार पर परिक्षा दी थी उन्होंने कहा कि इस मामले की पूरी जांच विजिलेंस और CID को सौंप दी गई है 129 विजिलेंस की रिपोर्ट आएगी उसके बाद जो भी कानूनी दारे में कारवाई बन पड़ती है वो हम करेंगे जो सर्टिफिकेट की जांच करना उसका वेरिफिकेशन करना ये नेमों के अंदर विद्या लेका कारे है उसके बाद ही वो एड्मिशन देंगे तो अगर इसके अंदर तहट अगर नहीं जांच किये वेरिफिकेशन नहीं करवाया है तो इसके लिए जिद्दल्य दोशी है परीदाबाद के सूरजकुंड में कल से शुरू होने वाले 36 में अंतरराष्ट्रिय सूरजकुंड मेले की तैयारियां पूरी हो चुकी है उपराष्ट्रपते जगदीब धनकर इस शिल्प मेले का शुभारम करेंगे मेले के अतरिक नोडल अधिकारी ने बताया कि मेले की चपाल में एक हजार दर्शकों के बैठने की विवस्था की गई है उन्होंने बताया कि इस बार पुरवोतर के आठ राज्ये मेले की थीम स्टेट होंगे तो वहीं शंगाई सहयोग संगटन से जुड़े कई देश पार्टनर कंट्री के रूप में सहभागी बनेंगे करीब 40 देशों के विदेशी कलाकार अपनी कला और संस्कृती से मेले के दर्शकों का मनुरंजन करेंगे जैसा कि ग्याता आप सबको की SEO कंट्री यहाँ पर पार्टनर नेशन है इस बार हमारे साथ और नौर्थ इस रिजन के सभी आटो स्टेट इस बार पार्टिस्मिट कर रहे हैं तो यह वैसे ही अपने आप में एक देखने के लिए लाइक मतलब बनाया जा रहा है वहीं दर्शकों ने कहा कि हमें मेले का बेसबरी से इंतजार है और इसमें हमें दूसरे देशों की संस्क्रिती को जानने का मौका मिलेगा आज पूरी दुनिया में विश्व आदर भूमी दिवस यानी World Wetland Day मनाया जा रहा है पहली बार ये दिवस 1997 में मनाया गया वेट लेंड यानी नदी, पोखर, तलाब और ऐसे जल शेत्र यहां हमेशा या साल के कई महीने जल भरा रहता है वेट लेंड्स जन्तू ही नहीं बलके पौधों के लिए भी एक स्मिर्ध तंत्र है जहां कई उपयोगी वनस्पतियां और आश्यदी पौधे प्रचूर मातरा में पाए जाते हैं केंद्रिय पर्यवरण मंत्री भुपेंद्र यादव ने ट्वीट करते हुए कहा के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के निर्द्रदम में भारत का रामसर साइटों का नेटवर्क ऐसे समय में फैल रहा है जब दुनिया ना समझ विकास के कारण अद्र भूमी खो रही है रक्षा के लिए विशेश योजना अमरित धरोहर शुरू करने की घोशना की गई है जो केंद्र सरकार की प्रतिबद्दा को दर्शाता है उपमुक मंत्री दुश्यांत चोटाला ने कहा केंद्र सरकार द्वारा जारी किये गए आम बजट में पहली पांच मुख्य घोशन है कि कुछ समय पहले हमने जो पौधा लगाया आब वो बड़े पेड का स्वरूप लेगा उपमुक्य मंत्री ने कल उचाना हलके के गाम कर सिंधु में पुर्व मंत्री स्वर्गिय देश राजनमबरदार की सोलमी पुनेतिति के अफसर पर आयोजित कारेक्रम में शिर्कत की कि तो बारत सरकार ने विच मंत्री ने ये करी कि अब हर गाओं में डिजिटल लाइबरेरी बनाई जाए तो बारले तो सुलागे है जो कोद है हमने लगाना शुरू किया दनर्वाना से उचाना से आज वो पेड का सवरूप ले गया और तो देश के लाखों गाओं के अ अब्रेरी गाओं के बच्चों के विकास और सुदार और सिक्षा के नए उचलने के अदर योगदार देने का काम करी दुश्यन चोटाला ने कहा कि प्रदेश के गाओं में तलाबों के सौंद्रे करण पर आठ सौ करोड रुपए खर्च किये गए हैं जिससे छे हजार तलाबों का सौंद्रे करण किया गया और आगामी एक अपरेल से आठ हजार तलाबों के सौंद्रे करण की शुरूआत हो 800 करोड रुपे पिछले साल के बज़ेट में रखे, 14,000 तलाब हमारे प्रदेश के अंदर, 6,000 पहले साल में थे, 8,000 एक अप्रेल से खुदाई शुरू हो जाएगी, आपके सभी प्रदेश के 14,000 कुछ तलाबों का सुद्धे करन भी हो, आइटिया है हमारे कुचाणा के पर अप्रेली और खुर्द रहा है, और उसका लाब मिल रहा है, वहाँ ने अउटा से 30 गुपे लगा के ट्रेट शुरू करा है, मोट सेकील रिपेर रिपेर रहा है महला एवं बाल विकास राज्य मंत्री कमलेश धांडा ने प्रदेश के महला आश्रमों के संबंद में अधिकारियों के साथ समिक्षा बैठकी प्रदेश में स्थापित किये जाने वाले तीन महला आश्रमों को लेकर राज्य मंत्री कमलेश धांडा ने कहा कि इन आश्रमों की जगा चिन्नित करने से लेकर उनके निर्मान संबंदी सभी प्रकिर्या में तेजी लाई जाए विभाग के अधिकारियों ने बताया कि महला आश्रम रिवाडी की जमीन के लिए 7 करोड 24 लाक रुपए सिर्था की जमीन के लिए 5 करोड 66 लाक रुपए के लिए हर्याना शेहरी विकास अधिकर प्राधिकरन द्वारा प्रस्ताब त्यार किया जा चुका है वहीं महला आश्रम नार नौल की जगा के लिए विभाग की संयुक्त कमेटी द्वारा कर चुकी है महला एवं बाल विकास मंत्री ने कहा के विशम प्रस्तितियों का सामना कर रही महलाओं को अस्थाई तोर पर आश्रम प्रदान करना हमारी जिम्मेदारी है उन्होंने कहा कि हमें मिलकर जीवन के कठन दोर से गुजर रही महलाओं को धैरे के साथ सामना करने की मदद सुविदा और सक्षम बनाना है मुखे सजिव संजीव कौशल ने ग्रह स्वास्ते महला एवं बाल विकास विभाग और शिक्षा विभाग के अधिकारियों की समिक्षा बैठक की अधियक्षता की उन्होंने अधिकारियों को निर्देश दिये के राज्य वकेंदर सरकार द्वारा एक समान उदेश्य के लिए चलाई जा रही योजनाओं को एकी कृत करने के लिए मास्टर प्लान तियार किया जाए तांकि प्रतिक पात्र लाभारती को जन कल्यानकारी योजनाओं का ला इलाज मिल रहा है मुख्य सचिब ने निरोगी हर्याना स्वास्ते योजना में स्वास्ते विभाग के साथ शिक्षा विभाग के सहयोग की सुक्षम ताउं की भी समिक्षा की उन्होंने कहा कि निरोगी हर्याना स्वास्ते योजना के माधिम से 26.6 चार लाख परिवार और 1. दश्यमलव छुन्य छे करोड के से आधिक व्यक्ति इस योजना के अंतरकत कावर हो रहे हैं। समाचारों में आज इतना ही नमस्कार।